नमस्कार दोस्तों, आज हम एक बहुत ही जरूरी और नाजुक विशय पर बात करेंगे, थर्ड जेंडर, इंटरसेक्स और ट्रांसजेंडर. जब किसी के घर में नया बच्चा आता है, तो अक्सर यही कहते हैं, मुबारक हो, बेटा हुआ है या बेटी हुई है? लेकिन क्या आपने कभी सुना है, मुबारक हो, आपके घर में इंटरसेक्स पैदा हुआ है? हर दो हजार में से एक व्यक्ती इंटरसेक्स होता है. आज हम समझेंगे कि यह कैसे होता है, और ट्रांसजेंडर लोगों के बारे में भी जानेंगे. क्रोमोसोम्स क्या है? जैसे होते हैं, लेकिन तेसवा जोड़ा तै करता है कि बच्चा लड़का होगा या लड़की, यह XX लड़की या XY लड़का हो सकता है. अब बात करते हैं इंटरसेक्स की. यह चार चीजों पर निर्भर करता है. एक, शरीर के अंगों का विकास, दो, क्रोमोसोम्स, तीन, हार्मोन्स, और चार, जन्नांगों का विकास. कभी-कभी शरीर में अंगों का विकास ठीक से नहीं हो पाता है. जैसे, किसी के पास ओवरीज और टेस्टिस दोनों हो सकते हैं. इसके अलावा, हार्मोन्स का संतुलन भी बहुत जरूरी होता है. अगर हार्मोन्स सही मात्रा में नहीं बनते हैं, तो यह इंटरसेक्स की होना कोई बीमारी नहीं है. यह एक तरह की अलग बात है, जो कुद्रती होती है. हमें इस बारे में खुल कर बात करनी चाहिए, ताकि लोगों को इसके बारे में पता चले. अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो, तो लायक और सब्सक्राइब करना न भूले. अगली पर फिर मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ. तब तक के लिए, नमस्कार!